श्री सहजानंद स्वामी का जन्म अठारह सौ सैंतीस के चैत्र मास की नवमी तिथि को दो अप्रैल सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी रामनवमी, भगवान श्री राम का जन्मदिन के शुभ अवसर पर उत्तर प्रदेश, उत्तर भारत में अयोध्या के पास छपैया नामक एक छोटे से गांव में हुआ था। उनके माता पिता का नाम धर्मदेव और भक्ति माता था। जन्म के छठे दिन भारतीय रीति रिवाजों के अनुसार उनका नाम घनश्याम रखा गया। आठ वर्ष की छोटी सी उम्र में ही उन्होंने वेदों, हिंदू शास्त्रों का अध्ययन करना शुरू कर दिया और दो साल से भी कम समय में उन्होंने चारों वेदों, उपनिषदों और पुराणों में महारत हासिल कर ली, जो एक साधारण व्यक्ति को हासिल करने में कई साल लग जाते। घनश्याम की मां भक्ति माता का निधन तब हुआ जब वे सिर्फ दस साल और सात महीने के थे। उसके ठीक सात महीने बाद उनके पिता का भी निधन हो गया। घनश्याम को सांसारिक चीजों की कोई इच्छा नहीं थी और उन्होंने अपने परिवार को त्यागने का फैसला किया। अतः ग्यारह वर्ष तीन महीने और एक दिन की अल्पायु में उन्होंने प्रातःकाल घर छोड़ दिया। अपनी यात्रा पर निकलते समय उन्होंने अपना नाम nilkanth varni रखा। वे अपने साथ माला, shaligram, अतिरिक्त धोती, कामदाद, मार्ग ताबीज, शास्त्र, ब्राह्मण धागा, पलास दंड ले गए। उनका मिशन एक ऐसा आश्रम खोजना था जो वेदांत, सांख्य, योग और पंचरात्र के हिंदू दर्शन की सही समझ का अभ्यास कराता हो। हिमालय में यात्रा करते समय नीलकंठ ने अपनी सात वर्ष की यात्रा के दौरान नौ सौ हजार से अधिक योगियों का सामना किया। नीलकंठ ने gopal yogi के मार्गदर्शन में केवल नौ महीनों में अष्टांग योग, आठ गुना योग की कला सीखी, एक ऐसी उपलब्धि जिसे प्राप्त करने में दूसरों को बारह वर्ष लगेंगे। अपनी महाकाव्य यात्रा पर घनश्याम ने nilkanth varni नाम अपनाया। वर्णी का अर्थ है ब्रह्मचारी। हिमालय की यात्रा के दौरान उनकी मुलाकात कई संतों से हुई। घनश्याम को नंगे पैर पथरीले, गर्म या ठंडे रास्तों पर चलने की चिंता नहीं थी। उन्हें सांपों या बाघ जैसे जंगली जानवरों से डर नहीं लगता था। कई बार उनके पास खाने के लिए कुछ नहीं होता था और कई दिन तो वे बिना पानी पिए ही गुजार देते थे। हिमालय में nilkanth varni ने जो एक अद्भुत बात की वह यह थी कि एक खास समय पर नौ सौ हजार योगियों ने उनके दर्शन किए। अपनी यात्रा के दौरान nilkanth varni कई योगियों से मिले। हालांकि जब उनकी मुलाकात gopal yogi नामक एक महान योगी से हुई तो वे उनके साथ एक साल तक रहे। योगी ने उन्हें अष्टांग योग सिखाया। gopal yogi नीलकंठ से इतने प्रसन्न हुए कि उन्होंने कहा कि नीलकंठ को सिखाकर ही उनके जीवन की उपलब्धि पूरी हुई। gopal yogi की मृत्यु के बाद nilkanth varni असम के कामाक्षी देवी के निकट एक गांव में चले गए, जहां उनकी मुलाकात पिबक नामक मंत्राचार्य से हुई। पिबक अपने काले जादू के लिए जाने जाते थे। चूंकि पिबक ने नीलकंठ के महान कारनामों के बारे में सुना था, इसलिए उसने विभिन्न प्रकार के अभिचार प्रयोगों के माध्यम से उन्हें डराने और वश में करने की पूरी कोशिश की।
अपनी शक्तियों का प्रदर्शन करने के बाद उन्होंने nilkanth varni को अपना शिष्य बनाने का आदेश दिया और धमकी दी कि यदि उन्होंने उनकी बात नहीं मानी तो वे उन्हें नष्ट कर देंगे। फिर भी nilkanth varni ने डरने के बजाय उन्हें चुनौती दी। nilkanth varni ने अपनी श्रेष्ठता साबित की और अंततः पिबक को जादुई अनुष्ठानों के बंधनों से मुक्त किया। nilkanth varni ने उन्हें भक्ति के मार्ग पर दीक्षित किया। nilkanth varni फिर जगन्नाथपुरी चले गए। वहां से वे पुणे और नासिक होते हुए गुजरात में प्रवेश कर गए। नर्मदा और तापी नदियों के तट पर तीर्थ स्थानों का भ्रमण करने के बाद वे डाकोर पहुंचे। फिर उन्होंने सौराष्ट्र में प्रवेश किया और द्वारिका की ओर प्रस्थान किया। रामानंद स्वामी अठारह वर्ष और चार महीने की आयु में अंततः जूनागढ़ के निकट लोजपुर गांव में श्री रामानंद स्वामी के आश्रम में पहुंचे। हालांकि इस समय रामानंद स्वामी कच्छ में थे, इसलिए मुख्य शिष्य मुक्तानंद स्वामी ने उनका स्वागत किया और उनसे आश्रम में रहने का अनुरोध किया। nilkanth varni केवल इस शर्त पर सहमत हुए कि मुक्तानंद स्वामी पहले पांच प्रश्नों का संतोषजनक उत्तर दें। प्रश्न एक, जीव आत्मा क्या है? प्रश्न दो, ईश्वर भगवान का व्यक्तित्व क्या है? प्रश्न तीन, माया भगवान की आंतरिक ऊर्जा क्या है? प्रश्न चार, ब्रह्म मुक्त आत्मा क्या है? प्रश्न पांच, परब्रह्म भगवान का सर्वोच्च व्यक्तित्व क्या है? अपनी यात्रा के दौरान कई बार ये प्रश्न पूछने के बाद nilkanth varni मुक्तानंद स्वामी के उत्तरों से बहुत खुश हुए। इतना कि nilkanth varni की सात वर्षों की यात्रा में कोई भी अन्य संत उनकी संतुष्टि के अनुसार उत्तर नहीं दे पाया था। nilkanth varni आश्रम में रहे और मुक्तानंद स्वामी के गुरु रामानंद स्वामी से मिलने की तीव्र इच्छा रखते थे। आश्रम से सटा हुआ एक परिवार रहता था और दीवार में एक छेद था जिसमें से कभी कभी साधु आग जलाने के लिए जलता हुआ कोयला उधार लेते थे। nilkanth varni को यह पसंद नहीं था। उन्होंने मांग की कि छेद को तुरंत बंद किया जाए और साधुओं को महिलाओं के साथ किसी भी तरह का संपर्क नहीं करना चाहिए। मांग मान ली गई। कच्छ में कई महीनों के प्रवास के बाद रामानंद स्वामी सौराष्ट्र राज्य के एक गांव पिपलाना पहुंचे। nilkanth varni मुक्तानंद स्वामी के साथ उनसे मिलने गए। बाद में जब रामानंद स्वामी लोजपुर लौटे, nilkanth varni उनके साथ रहे। इस दौरान उन्होंने वैष्णवी दीक्षा प्राप्त की। अब उन्हें सहजानंद स्वामी उर्फ नारायण मुनि के नाम से सम्मानित किया गया। एक वर्ष बाद संवत अठारह सौ अट्ठावन के कार्तिक शुक्ल पक्ष की ग्यारहवीं तिथि को रामानंद स्वामी ने स्वामी सहजानंद को जूनागढ़ जिले के जेतपुर नामक गांव में संप्रदाय का आचार्य और गुरु नियुक्त किया। दीक्षा समारोह के बाद सहजानंद स्वामी ने रामानंद स्वामी से दो वरदान मांगे। वे थे स्वामीनारायण संप्रदाय के सदस्यों को किसी भी दुख से बचाना। यदि दुख होना ही है तो मुझे कई गुना दुख देना ताकि संप्रदाय के भक्तों का उद्धार हो। संप्रदाय के अनुयायियों को कभी भी भोजन और कपड़े की कमी न हो।
रामानंद स्वामी ने कहा, आपकी इच्छा पूरी हो। इसके एक महीने के भीतर रामानंद स्वामी का निधन हो गया। सभी जातियों और धर्मों के लोग श्री सहजानंद स्वामी की धार्मिक सभाओं में शामिल होते थे। कुछ लोग तो मुसलमान भी थे जो अल्लाह में विश्वास करते थे। महाराज की बात सुनते सुनते वे गहरी समाधि में चले गए, जहां उन्हें अपने अपने भगवान के दर्शन हुए। किसी को राम, किसी को गणेश, किसी को कृष्ण, किसी को शिव और किसी को अल्लाह दिखाई दिए। जब वे जागे तो कुछ ने कहा कि वे अक्षरधाम यानी स्वर्ग में गए थे, जहां उन्होंने उन्हीं सहजानंद स्वामी को बड़ी महिमा में देखा। कुछ ने अन्य मुक्तुओं को स्वर्ग में सभाओं में भागीदार के रूप में देखा। शिखरबंध मंदिर अपने धर्मशासन के अंतिम दशक में भगवान स्वामीनारायण ने छह स्थानों पर सुंदर बड़े मंदिर स्थापित किए। सबसे पहले अहमदाबाद में संवत अठारह सौ सत्तर में, फिर भुज में संवत अठारह सौ उनहत्तर में, फिर वडताल में संवत अठारह सौ इक्यासी में, फिर जूनागढ़ में संवत अठारह सौ चौरासी में, फिर गड्ढा में संवत अठारह सौ पचासी में। मंदिरों की स्थापना करके भगवान स्वामीनारायण ने एकेश्वरवाद यानी एकेश्वरवाद के अपने अनूठे सिद्धांत को व्यावहारिक रूप से प्रदर्शित किया। उन्होंने जोर देकर कहा कि देवताओं को श्री नरनारायण, श्री लक्ष्मी नारायण, श्री राधा कृष्ण के रूप में नामित और जाना जा सकता है, लेकिन वे सभी भगवान श्री स्वामीनारायण के रूप हैं, इसलिए उनके बीच कोई अंतर नहीं करना चाहिए। इसलिए उन्होंने अहमदाबाद और भुज में नरनारायण देव और वडताल में श्री लक्ष्मी नारायण देव और धोलेरा में श्री मदन मोहन देव, जूनागढ़ में श्री राधा रमण देव और गड्ढा में श्री गोपीनाथ देव के विग्रह स्थापित किए। अपने एकेश्वरवाद के सिद्धांत को और स्पष्ट करने के लिए उन्होंने जूनागढ़ में शिव और पार्वती के विग्रह तथा गढ़दा में अन्य विग्रहों के साथ सूर्य नारायण सूर्य के विग्रह की भी स्थापना की। अन्य सभी छोटे मंदिरों अर्थात हरि मंदिरों में चित्र प्रतिमा अर्थात भगवान स्वामीनारायण की स्वयं की या श्री धर्मदेव और श्री भक्ति देवी की प्रतिमा स्थापित की जाती है। भगवान स्वामीनारायण ने न केवल मंदिर बनवाए बल्कि धार्मिक ग्रंथों के अध्ययन को भी प्रोत्साहित किया। गीता, उपनिषद और अन्य पर भाष्य लिखे गए। भगवद निष्कुलानंद स्वामी, ब्रह्मानंद स्वामी, प्रेमानंद स्वामी, मुक्तानंद स्वामी और देवानंद स्वामी जैसे कवियों द्वारा बहुत सी कविताएं, कीर्तन रची गईं। सतानंद स्वामी, नित्यानंद स्वामी आदि संतों द्वारा बहुत सी पुस्तकें, शास्त्र लिखी गईं। भगवान स्वामीनारायण ने स्वयं शिक्षापत्री नामक एक छोटी सी पुस्तक लिखी और अपने भक्तों, सत्संगियों को शिक्षापत्री में दिए गए दो सौ बारह नियमों के अनुसार कार्य करने को कहा। शिक्षापत्री क्षेत्रों में कुछ आज्ञाएं इस प्रकार हैं। किसी भी जीवित प्राणी की हत्या नहीं करनी चाहिए, यहां तक कि यज्ञ बलिदान के नाम पर भी नहीं। किसी को भी आत्महत्या नहीं करनी चाहिए। किसी को भी मांस नहीं खाना चाहिए या शराब नहीं पीनी चाहिए। किसी को भी चोरी नहीं करनी चाहिए, यहां तक कि परोपकार के लिए भी नहीं। किसी को भी जुआ नहीं खेलना चाहिए। किसी को भी व्यभिचार नहीं करना चाहिए।
किसी को भी रिश्वत नहीं लेनी चाहिए। अतिथि का हमेशा स्वागत किया जाना चाहिए और उसका सत्कार किया जाना चाहिए। भगवान swaminarayan का शाश्वत प्रस्थान संवत अठारह सौ छप्पन के जेठ के शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि को जेठ वर्ष अठारह सौ छियालीस का अंतिम यानी बारहवां महीना है। भगवान swaminarayan ने गढ़दा में सभी प्रमुख त्यागियों और गृहस्थों को अपने समक्ष एकत्रित किया। अत्यंत शांत और सौम्य स्वर में उन्होंने उनसे कहा, मैंने अपने उद्देश्य अर्थात अवतार कार्य को पूर्ण रूप से समझ लिया है और एक ऐसा राजमार्ग स्थापित कर लिया है जिस पर चलकर कोई भी व्यक्ति अक्षरधाम भगवान के निवास स्थान तक आसानी से पहुंच सकता है। अब मैं इस संसार से विदा लेना चाहता हूं। मैं आप सभी से वादा करता हूं कि अब से मैं मंदिरों में स्थापित अपने विग्रहों के माध्यम से आप सभी से मिलूंगा। आज दुनिया के सभी देशों में swaminarayan धर्म के लाखों अनुयायी हैं। सहजानंद स्वामी का यह आशीर्वाद कि उनके किसी भी अनुयायी को कभी भी भोजन या वस्त्र की कमी नहीं होगी, आज भी सत्य है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।